नमस्कार, मैं Nikhil Pandey आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं RICE Smart Hindi के प्लेटफॉर्म पर। हम लोग भाषा से संबंधित प्रश्नों को हल कर रहे हैं। तो भाषा से जो भाषा के विकास, भाषा की परिभाषा, भाषा, बोली, उपभाषा से संबंधित जो प्रश्न हैं उनके उत्तरों की चर्चा आज करेंगे, उनको जानेंगे, पहचानेंगे। तो आइए आज के लिए जो hindi vyakaran का टॉपिक है, हिंदी भाषा का जो विकास हुआ है, भाषा से संबंधित सवाल सभी परीक्षाओं में पूछा जाता है। तो hindi vyakaran में भाषा, और देखिए भाषा का पहला सवाल है कि हरियाणवी या बांगरू बोली किस अपभ्रंश से विकसित हुई है। चलिए फटाफट प्रश्नों के उत्तर आप लोग बता दीजिए। हरियाणवी या बांगरू बोली किस अपभ्रंश से विकसित हुई है? आप लोग जानते हैं कि संस्कृत, वैदिक संस्कृत, लौकिक संस्कृत, पाली, प्राकृत, अपभ्रंश, अपभ्रंश के जो पांच प्रमुख रूप हैं, तो उसमें से इससे किस से हरियाणवी बोली बनी हुई है? तो देखिए यहां पश्चिमोत्तर शौरसैनी अपभ्रंश को हम क्या कहते हैं, इस भाषा के रूप में अपभ्रंश के का जो ये रूप विकास है वो किससे हुआ है? देखिए पश्चिमोत्तर शौरसैनी अपभ्रंश से। तो हरियाणवी या बांगरू बोली का विकास किससे हुआ है? पश्चिमोत्तर शौरसैनी अपभ्रंश से हुआ है। पक्की बात है, चलो इसको याद कर लेना। अच्छा, ग्वालियर की बोली कौन सी है? चलिए आप लोगों में से कौन-कौन लोग ग्वालियर से हैं, इस प्रश्न का उत्तर फटाफट दे दीजिए। बुंदेली, ब्रजभाषा, खड़ी बोली या कन्नौजी, कौन सा है जो ग्वालियर की बोली है? तो ग्वालियर की जो बोली है वो बुंदेली बोली है। जो ग्वालियर के आसपास आप लोग जानते हैं कि बुंदेले हर बोलो की मुंह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी, है ना। तो ग्वालियर का जो संबंध है वो किससे है? बुंदेली जो बोली है उससे संबंधित है। तो नेक्स्ट देखिए, खड़ी बोली हिंदी, हिंदी की खड़ी बोली किस अपभ्रंश से विकसित हुई? अब यहां जो भाषा हम बोल रहे हैं, पढ़ रहे हैं, लिख रहे हैं, वह किस अपभ्रंश से विकसित हुई है? मागधी, अर्धमागधी, शौरसैनी या पैचासी? तो यहां पे देखिए शौरसैनी से खड़ी बोली हिंदी का विकास किससे हुआ है? शौरसैनी अपभ्रंश से हुआ है। तो अगर यहां पर हम लोग एक चीज सीख लेते हैं, वो सबसे महत्वपूर्ण क्या है कि देखो सबसे पहले जो आता है, देखो जो अपभ्रंश है ना, अपभ्रंश है, इस अपभ्रंश से सबसे पहले क्या आता है? शौरसैनी, मागधी, मागधी, अर्धमागधी और ये पैचासी, तो कितने हो गए भाई? एक, दो, तीन, चार, पैचासी और पैचासी के बाद महाराष्ट्री, महाराष्ट्री, है ना। ये पांच हिंदी भाषा की उपभाषाएं हमें मिलती हैं। तो खड़ी बोली हिंदी का किस अपभ्रंश से हुआ? सौरसैनी। सौरसैनी हिंदी का विकास इससे है, यहां से है, और अमीर खुसरो की पह, पहेलियों में हमें पहली बार दिखाई देती है। तो इस बात को आप याद रखेंगे, सौरसैनी हिंदी, अपभ्रंश सौरसैनी और हिंदी, और ऊपर वाली भाषाओं का भी आगे चल करके भी आपको बताते रहेंगे। नेक्स्ट प्रश्न देखिए क्या कह रहा है भाई, छत्तीसगढ़ी बोली हिंदी के किस उपभाषा के अंतर्गत आता है? छत्तीसगढ़ी, छत्तीसगढ़ी बोली हिंदी की किस उपभाषा के अंतर्गत आता है? पश्चिमी, पूर्वी, बिहारी या पहाड़ी हिंदी उपभाषा के अंतर्गत आता है? तो देखो पश्चिमी हिंदी के जो छत्तीसगढ़ी है वो किसके अंतर्गत आता है? पूर्वी हिंदी के अंतर्गत आता है। पूर्वी हिंदी के अंतर्गत कौन सी भाषा आती है? छत्तीसगढ़ी बोली को हम किस भाषा के रूप में देखते हैं? पूर्वी हिंदी से विकसित हुई मानते हैं। अगला प्रश्न देखिए, ताले के पानी पलाए गए, बेटी पुरैन गई कुम्हारिन रई, गंगा जमुना बिच रेती परंतु कैसे कहें कंचौ बिहारी हरे, उक्त गीत किस बोली का है? तो ताले के पानी पलाए गए, बेटी पुरैन गई कुम्हिलाई हुई, है ना, गंगा जमुना बीच रेती परंतु है कहें कै चरऊ विचार करें। तो ये किस बोली से संबंधित है? तो देखिए ये अवधी भाषा है। आप जानते हैं रामचरितमानस की रचना तुलसीदास ने अवधी भाषा में की है। तो याद रखना अवधी भाषा के जो महत्वपूर्ण कवि हैं वो तुलसीदास हैं और उनकी रचना रामचरितमानस है। और यह जो पंक्तियां हैं वह रामचरित, यह जो पंक्तियां हैं वह ब्रज भाषा की, ब्रज नहीं, वह यह जो पंक्तियां हैं वह किससे संबंधित है? अवधी भाषा से संबंधित है। नेक्स्ट देखिए क्या है, हिंदी का पाणिनि किसे कहा जाता है? तो आप लोग जानते हैं कि भाषा से संबंधित हिंदी भाषा के व्याकरण का विकास जो हुआ है उसके जो तीन स्तंभ हैं वो महत्वपूर्ण है, कामता प्रसाद गुरु, भोलानाथ तिवारी, किशोरी दास वाजपेयी। लेकिन जैसे संस्कृत व्याकरण के अस्थायी आचार्य आचार्य पाणिनि हैं, उसी प्रकार हिंदी व्याकरण के जो सर्वाधिक लोकप्रिय लोकमान्य जो व्याकरणाचार्य हैं वो कामता प्रसाद गुरु हैं। हिंदी प्रवेशिका आप इनके व्याकरण की किताब को पढ़ते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट किताब है व्याकरण को जानने और समझने का। निम्नलिखित में से भाषा का प्रमुख प्रकृति कौन सी होती है? तो भाषा, हिंदी भाषा जो है या भाषा की जो प्रमुख प्रवृत्ति है वो क्या-क्या है? सरलता से क्लिष्टता की ओर, जटिलता से सरलता की ओर, या भावों से विचारों की ओर, या विचारों से भावों की ओर। तो देखिए, कोई भी जो भाषा होती है वो जब हम भाषा को सीखते हैं तो वह जटिलता से सरलता की ओर जाती है। ठीक बात है। भाषा का कार्य क्या है? वह जटिलता से सरलता की ओर जाती है। देखो, जब हम पढ़ लिख लेते हैं, भाषा का संप्रेषण करना शुरू कर देते हैं, तो भाषा और विचार एक दूसरे से संबंधित हो जाते हैं, जबकि भाषा अलग है और विचार अलग है। अगर हम देखें भाषाओं का, अगर हम एक रख दें यहां पे भाषा और एक कॉलम हम रख दें विचार, तो देखो जब कोई बच्चा छोटा होता है ना, जब कोई छोटा होता है तो उसकी भाषा अलग होती है और उसका विचार अलग होता है। जैसे जैसे वह बड़ा होता जाता है, भाषा और विचार उसके क्या आते हैं, नजदीक आ जाते हैं मेरे बच्चे। और जब बच्चा वयस्क हो जाता है तो भाषा और विचार ये दोनों एक साथ प्रस्तुत हो जाते हैं। ध्यान रखना, ये जो भाषा है बाल्यावस्था, किशोरावस्था और प्रौढ़ावस्था तक आते आते भाषा और विचार एक दूसरे से बिल्कुल जटिल हो जाते हैं। जैसे अब आप झूठ बोले या सच बोले, जो आप बोलेंगे वही सही माना जाएगा, लेकिन बच्चा जब छोटा होता है तब वह झूठ नहीं बोल पाता। उसकी जो भाषा है, उसके जो विचार है वो अलग-अलग रहते हैं। तो विचार अलग बात है, जो देखता सुनता समझता है वो अपनी बात को रख देता है। तो जटिलता से सरलता की ओर भाषा का प्रवाह होता है। ठीक, अंगिका किस राज्य की बोली है? आप लोग तो जानते हैं अंगिका जो है बंगाल, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश या बिहार की। तो अंगिका किस भाषा की है? बिहार की है। अंगिका भाषा अंग राज्य की जो भाषा है बिहार, बिहार से संबंधित है अंगिका। याद रखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। फटाफट प्रश्नों के उत्तर बताते चलिए, चाहे वो मेरे फेसबुक पे उपस्थित जो हमारे विद्यार्थी हैं वो सभी यूट्यूब पे आके कमेंट के माध्यम से भी जुड़ जाएं। और जो मेरे यूट्यूब के विद्यार्थी हैं, मैं सबसे अनुरोध करता हूं ricesmarthindi के चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, साथ में इंटरेस्टिंग प्रश्नों को जानते चलें। तो अगला प्रश्न क्या है? त्रिलोचन शास्त्री की कविताएं हिंदी के अतिरिक्त किस अन्य भाषा में उपलब्ध है? तो देखो, भारतीय जो पूरा का पूरा हिंदी भाषा और साहित्य है उसमें त्रिलोचन शास्त्री जो है सॉनेट लिखने के लिए प्रसिद्ध है। उनकी जो कविताएं लिखी गई हैं, है ना, वासुदेव सिंह त्रिलोचन इनका पूरा नाम था। तो ब्रज, मैथिली, अवधी या भोजपुरी में आप इनकी, इनकी काव्य और किस भाषा में लिखा जाता है? तो जानते हैं आप लोग, मैथिली भाषा में त्रिलोचन का नाम जो है, मैथिली भाषा में भी ये कविताएं लिखते थे, बहुत सारी बातें लिखते थे। तो वासुदेव सिंह त्रिलोचन मैथिली भाषा के, हिंदी भाषा के तो है ही, मैथिली भाषा के भी कवि हैं। ठीक है, किस तिथि को हिंदी को राजभाषा बनाने का निर्णय लिया गया? यह प्रश्न तो सभी लोगों को आता होगा, याद हो गया। 14 सितंबर के दिन हिंदी पखवाड़ा मनाया जाता है पूरे भारत, पूरे विश्व में। हम लोग मानते हैं कि जो हिंदी दिवस के रूप में इस दिवस को जानते हैं, 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान की 8वीं अनुसूची में जो शुरुआती 14 भाषाओं की मान्यता थी, इस समय देखो कुल 22 भाषाएं, लेकिन प्रारंभिक काल में 14 भाषाएं थी उस समय जब मान्यता दी गई थी, और उसमें जुड़ते जुड़ते अब कुल मिलाकर के संशोधन करके संविधान में 22 भाषाओं की मान्यता है। और भी बहुत सारी भाषाएं हमेशा ये मांग करती हैं कि हम 8वीं अनुसूची में शामिल हो जाएं, लेकिन हिंदी को राजभाषा बनाने का निर्णय लिया गया 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को। याद रखिए, जो <clears throat> भाषा का है वो 8वीं अनुसूची में रखा गया और अनुच्छेद 343 से लेके 351 तक ही भाषा से संबंधित प्रश्नों पर चर्चा किया गया है। नेक्स्ट है, बघेली बोली का संबंध किस उपभाषा से है? चलिए फटाफट इस प्रश्न का उत्तर दे दीजिए। राजस्थानी, पूर्वी हिंदी, बिहारी या पश्चिमी हिंदी? तो बघेली आप लोग जानते हैं, बघेली जो है यहां पे देखिए, बघेली क्या है? पूर्वी हिंदी से संबंधित है। यह किस उपभाषा से संबंधित है? पूर्वी हिंदी को कैसे किसका संबंध है? बघेली का संबंध है। पूर्व बघेला, पूर्व में बघेला याद कर लो, पूर्व में बघेला है ना। पूर्वी हिंदी से कौन संबंधित है? बघेली हिंदी संबंधित है। पूर्व बघेला याद कर लिए सब लोग, यस, एक ट्रिक बन गया है ना। अगले प्रश्न पे चलते हैं। किस विद्वान ने देवनागरी लिपि के स्थान पर लो रोमन लिपि को स्वीकार करने के लिए सुझाव दिया था? देखो, हिंदी भाषा की जो लिपि है वो देवनागरी है और है ना, हिंदी राजभाषा के रूप में मान्यता प्राप्त है। लेकिन कौन ऐसा था जो ये कह रहा था कि रोमन लिपि को ही हम स्वीकार कर लें? तो लेकिन देखिए यहाँ पे सुनीति कुमार चटर्जी जो भाषा वैज्ञानिक थीं, इतिहा-, इतिहासकार थीं, उन्होंने देवनागरी लिपि के स्थान पर रोमन लिपि को स्वीकार करने की बात कही थी, है ना। पक्की बात है, याद हो गया। चलो, उकार बहुल बोली मानी जाती है। देखो, जो पश्चिमी हिंदी है वो आकार और उकार दो भागों में बंट जाती है। जहां आकार की जो मात्रा होती है उसे आकार बहुल कहते हैं, जहां उकार की मात्रा ज्यादा होती है उसे उकार बहुल बोली कहते हैं। और उकार बहुल में आप जानते हैं जो छत्तीसगढ़ी भाषा है वो कैसी भाषा है? उकार बहुल भाषा है। छत्तीसगढ़ी भाषा कैसी है? उकार बहुल भाषा है। अगला प्रश्न देखते हैं क्या है, पाली भाषा की समय मानी जाती है। पाली भाषा का समय तो आप लोग जानते हैं कि सबसे पहली जो भाषा आई थी वो कौन सी आई थी भाई? संस्कृत भाषा आई थी। संस्कृत भाषा दो रूपों में विभाजित हो जाती है, वैदिक संस्कृत और लौकिक संस्कृत, है ना। वैदिक संस्कृत और लौकिक संस्कृत दोनों भाषाओं से मिलकर के पाली भाषा का जन्म होता है। पाली से प्राकृत भाषा बनती है और प्राकृत से क्या होता है, अपभ्रंश भाषा का निर्माण हो जाता है। अपभ्रंश को ही पुरानी हिंदी, अवहट्ट हिंदी के रूप में हम जानते हैं। तो देखो इसका कालखंड क्या है, पाली भाषा का जो कालखंड है वो 500, देखो ये क्या है, 500 ईसा पूर्व माना जाता है। 500 ईसा पूर्व से पहली सदी तक हम किसको मानते हैं, पाली भाषा को मानते हैं, है ना। तो पाली भाषा का संबंध अशोक के शिलालेख से और गौतम बुद्ध की जो बानियां जो उन्होंने ग्रंथ लिखे उसमें हमें पाली भाषा देखने को मिलती है। और पाली भाषा से प्राकृत भाषा बनती है, प्राकृत से अपभ्रंश और अपभ्रंश से आधुनिक भारतीय भाषाओं का विकास होता है। ये इतनी बात याद हो गई, समझ आ गया। संस्कृत, वैदिक संस्कृत, लौकिक संस्कृत, पाली, प्राकृत, अपभ्रंश, ये कई बार परीक्षाओं में ये क्रम पूछ लेता है मेरे बच्चे, क्रम से सवाल आता है, ये क्रम को मत भूलना, बहुत जरूरी है। अगला है, निम्नलिखित में से कौन विशेषता देवनागरी की नहीं है? आपको देवनागरी लिपि की विशेषता कौन सी नहीं है? इसमें जैसा उच्चारण होता है वैसा ही लिखा जाता है। इसमें एक ध्वनि के लिए एक ही प्रतीक है। इसमें शिरोरेखा का प्रयोग महत्वपूर्ण है। विकास की दृष्टि से यह लिपि ब्रह्मी और खरोष्टी लिपियों के समकालीन है। अब देखो यहां पे एक बात तो गलत है, वो कौन सी है? फटाफट इस प्रश्न का उत्तर बताइए। जो लोग देवनागरी लिपि के बारे में या जो हिंदी भाषा आप पढ़ते हैं वह देवनागरी लिपि में लिखी जाती है, तो जरा बताइए फटाफट इसमें कौन सा है। तो यस, देवनागरी लिपि का जो विकास है वो ब्रह्मी और खरोष्टी लिपियों के समकालीन नहीं है, उन्हीं के उत्तरावस्था में इसको हम देखते हैं, उनके समकालीन शब्द यहां गलत है। तो आपका कौन सा हो गया? देखो इसमें उच्चारण जैसा होता है वैसा ही लिखा जाता है, बिल्कुल सही है। इसमें एक ध्वनि के लिए एक ही वर्ण होता है, प्रतीक होता है, और इसमें सूर्य रेखा का देखो सभी जगह शिरोरेखा का प्रयोग है, तो इसमें शिरोरेखा का प्रयोग भी बहुत महत्वपूर्ण है। यही देवनागरी लिपि की विशेषता के रूप में है। और जो नहीं है वो है कि ब्रह्मी और खरोष्टी लिपियों से इसका विकास हुआ, न कि इसके समकालीन है। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, ओ और अ किस प्रकार के वर्ण हैं? तो देखिए जो स्वर वर्ण है, स्वर वर्णों का उच्चारण भी आप जानते हैं कंठ, तालु, मूर्धा, दंतोष्ठ से होता है। तो इसमें ओ और अ किस प्रकार का है ना, तो देखो ये कंठोष्ठ व्यंजन के रूप में, कंठोष्ठ वर्णों के रूप में ये जो स्वर है ओ और ओ आप लोग जानते हैं संयुक्त स्वर हैं, और ये संयुक्त स्वर कैसे उच्चारित होते हैं? कंठोष्ठ से होते हैं। बोल के देखो कि कंठ और ओ, ओ, ओ देखो कंठ, कंठ से ध्वनि आ रही है और ओ उकार बन रहा है ओ, तो ओ औ, ओ औ बन रहा है, पक्की बात है, समझ आ गया। तो इसे क्या कहते हैं? कंठोष्ठ वर्ण कहते हैं ओ और ओ को।
कौरवी किस बोली को कहते हैं? अब यहां पे देखिए अगला प्रश्न है, कौरवी किस बोली को कहते हैं? मारवाड़ी, खड़ी बोली, अवधी या छत्तीसगढ़ी? अभी हम लोगों ने चर्चा किया था। तो देखिए कौरवी किसको कहते हैं? कौरवी को हम खड़ी बोली के नाम से जानते हैं। याद कर लो, परीक्षा के दृष्टिकोण से बहुत महत्वपूर्ण है कि कौरवी की बोली क्या है। कौरवी बोली हम किस बोली को कहते हैं? खड़ी बोली को हम क्या कहते हैं? कौरवों की भाषा कौरवी बोली के रूप में मानते हैं। पक्की बात है। चलो भाई अगला प्रश्न देखते हैं क्या है, हिंदी भाषा की उत्पत्ति कैसे हुई? तो देखो अभी हमने भाषाओं का विकास बताया था, फटाफट बता दो इस प्रश्न का उत्तर आप लोग। देखो वैदिक संस्कृत, लौकिक संस्कृत, सौरसैनी अपभ्रंश से या फिर प्राकृत से। तो अभी मैंने बताया था कि संस्कृत के दो भाग बढ़ जाते हैं, वैदिक और लौकिक संस्कृत, फिर पाली प्राकृत अपभ्रंश आता है। अपभ्रंश के रूप में मैंने बताया था कि सौरसैनी अपभ्रंश से हिंदी भाषा का विकास लगभग एक हजार के आसपास अमीर खुसरो की पहेलियों में होता है, है ना। अमीर खुसरो के गुरु का नाम था हजरत निजामुद्दीन औलिया, है ना। दो सुखने, है ना, गजल, मुकरियां, ये सब लिखने वाले जो कवि थे वहां का हमारे अमीर खुसरो जी थे। तो चलिए भाई, देवनागरी लिपि में स्वरों की संख्या कितनी है? यस, हिंदी भाषा को जितने लोग जानते हैं फटाफट इस प्रश्न का उत्तर बताओ कि देवनागरी, देखो स्वर बिना किसी की सहायता से बोले जाते हैं, एक ही उच्छ्वास में जिनकी आवृत्ति उच्चरित हो जाता है, है ना। तो वर्णमाला में आप सबसे पहले ध्वनि पढ़ते हैं, फिर वर्ण पढ़ते हैं, वर्णों में उसके बाद अक्षर को देखते हैं, अक्षर ज्ञान होता है, वर्णमाला का निर्माण होता है क्योंकि मानकता आ जाती है, और फिर शब्द, वाक्य और पद को पढ़ते हैं। तो देवनागरी लिपि में स्वरों की संख्या कितनी है भाई? ग्यारह है। और देखो ये ग्यारह स्वर देवनागरी लिपि में कौन है? अ, ई, उ और री, और उसके बाद क्या है? आ, ई और उ, पक्की बात है। और उसके बाद है ए, ऐ, ओ, औ, ठीक है। तो चार, चार, चार तीन सात, सात चार ग्यारह, यहां संख्या हो गई ग्यारह। इसे ह्रस्व या मूल स्वर कहते हैं, इसे दीर्घ, और ये पूरे मिलाकर के हम इसे क्या कहते हैं? संयुक्त कहते हैं। पक्की बात है भाई। तो ये इतनी बात आप देवनागरी लिपि में ग्यारह है और ग्यारह कौन कौन से हैं, इनको क्या क्या कहते हैं, ये भी आपको समझ आ गया। इनमें से पश्चिमी बोली कौन सी नहीं है? पश्चिमी बोली जो है, पश्चिमी जो उपभाषा है उसके अंतर्गत इसमें कौन सी नहीं है? ब्रज, बघेली, कन्नौजी या बुंदेली। तो आप लोग जानते हैं बघेली पश्चिमी हिंदी से संबंधित नहीं है, नहीं है। पश्चिमी हिंदी से संबंधित कौन नहीं है? बघेली। तो आंसर बी आपका होता है बिल्कुल सही। तो आप लोगों ने, कई लोगों ने उत्तर फटाफट दे दिया है। तो चलो भाई आगे बढ़ते। इसमें कौन से राजस्थान की बोली नहीं है? मारवाड़ी, बुंदेली, मेवाती या मालवी?
बताओ, ये तो आसान सा प्रश्न है, लग रहा होगा राजस्थान प्रदेश लोगों का, सभी लोगों का स्वागत है भाई। चलो आप लोगों से बताओ कौन सी राजस्थान से संबंधित नहीं है। मुझे तो लगता है मारवाड़ी, मेवाती और मालवी तो है ही। यहाँ पे जो बुंदेली है वो किससे संबंधित नहीं है? वो राजस्थान से संबंधित नहीं है, क्योंकि वह बुंदेली हर बोलो की मुँह हमने खोटी, ग्वालियर से संबंधित कौन है? बुंदेली है। आपको याद रखना चाहिए कि प्रश्न एक दूसरे से जुड़े होते हैं, विकल्पों को समझना होगा। किसी सीमित क्षेत्र में बोले जाने वाली स्थानीय भाषा को क्या कहते हैं? अब देखो, ये एक प्रश्न जो है हमेशा आपको जानना चाहिए, क्योंकि आप भारत देश के निवासी हैं, अपनी भाषा, बोली, उपभाषा और राष्ट्रीय भाषा को जानना बहुत जरूरी होता है। तो देखो ये कह रहा है किसी सीमित क्षेत्र में बोले जाने वाली स्थानीय भाषा को हम क्या कहते हैं भैया? बोली कहते हैं। जो राजभाषा है, जो शासन का कार्य व्यवस्था जिसमें चलती है, संपर्क की जो भाषा है, एक राज्य दूसरे राज्य से संबंध जिस आधार पर बनाते हैं उसे राजभाषा कहते हैं। जो किसी देश की, राष्ट्र की संप्रेषण की भाषा होती है उसे राष्ट्रभाषा कहते हैं। और जो राष्ट्रभाषा की अपेक्षा कुछ कम क्षेत्रों में राजकाज के रूप में, उपभाषा के रूप में जिसका प्रयोग हुआ जाता है, है ना। तो उपभाषा, बोली, राजभाषा और राष्ट्रभाषा, ये पूरा कॉन्सेप्ट है जो आपको जानना चाहिए। तो बोली सबसे नीचे आ जाती है या सबसे ऊपर आ जाती है। बोली के बाद उपभाषा, राजभाषा और राष्ट्रभाषा का क्रम निर्धारित हो जाता है। ठीक है, चलो भाई, कन्नौजी हिंदी किस उपभाषा की एक बोली है? कन्नौजी हिंदी बताइए, चलिए, पूर्वी, पश्चिमी, राजस्थानी या पहाड़ी? तो आपको बताना है इस प्रश्न का उत्तर, फटाफट बता दो। यस, चलो तो देखो, पश्चिमी हिंदी किस उपभाषा से, तो कन्नौजी हिंदी किससे संबंधित है? पश्चिमी हिंदी से संबंधित है। कन्नौजी का संबंध किससे है? कन्नौज का संबंध किससे है? पश्चिमी हिंदी से संबंधित है। कन्नौज किससे संबंधित है भाई? कन्नौजी किससे संबंधित है? पश्चिमी हिंदी से संबंधित है। याद कर लो, यही ट्रिक है, क्योंकि भाषा के एक एक प्रश्न को आपको याद ही रखना होगा। भाषा का पूरा स्वरूप क्या है, भाषा का विकास कैसे हुआ, भाषा, बोली, उपभाषाओं का आधार क्या है, संपर्क भाषा, राष्ट्रभाषा, राजभाषा और बोली के क्या कॉन्सेप्ट है, ये सब आपको याद रखना होगा। इसमें से कौन सी बोली पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत नहीं आती है, कौन सी नहीं आती है? चलो बताओ, खड़ी, ब्रजभाषा, कन्नौजी या अवधी? तो आप लोग जानते हैं कि जो पश्चिमी हिंदी का जिसका संबंध नहीं है वह है अवधी। और अवधी भाषा तो आप लोग जानते हैं रामचरितमानस जिसमें लिखा गया, तुलसीदास जिसके प्रमुख कवि हैं, तो अवधी का संबंध किससे है? पश्चिमी हिंदी से नहीं है।
किसके अंतर्गत नहीं आती है? अवधी पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत नहीं आती है। याद रखो, हमेशा परीक्षा में पूछता है। लिखित भाषा में विचारों को कैसे व्यक्त करते हैं? संकेतों द्वारा, बोलकर, लिखकर या सुनकर। यस, देखो भाषा का जो प्रयोग है वो हम लोग चार रूपों में करते हैं, सुनना, बोलना, पढ़ना, लिखना। पहले के कौशल बाद के कौशलों से अच्छे माने जाते हैं। इस प्रकार हम देखते हैं कि भाषा की तीन रूप हैं, सांकेतिक भाषा, मौखिक भाषा और लिखित भाषा, है ना। और भाषा का एक रूप क्या है? सुनकर। तो यहां लिखित भाषा में विचारों को कैसे व्यक्त करते हैं? जी भाई, लिख कर करते हैं। और लिखना एक यांत्रिक कौशल है, इसमें शुद्धता की शुद्धता पूर्वक लिखना यह बहुत आवश्यक होता है, ठीक है। और इसे बनावटी कौशल भी कहते हैं। जो लेखन कौशल है, जो कोई आप अपनी बात को बना करके भी लिख सकते हैं। <clears throat> पंजाबी की लिपि क्या है? यस, फटाफट बता दो पंजाबी की लिपि क्या है। कौन कौन से मेरे बच्चे पंजाबी भाषा से संबंधित हैं, जो उन्हें जानते हैं उसकी लिपि के बारे में फटाफट बताइए। तो पंजाबी भाषा की जो लिपि है मेरे बच्चे वो गुरमुखी लिपि है। हिंदी भाषा देवनागरी में लिखी जाती है, उर्दू फारसी भाषा में, और रोमन में आप जानते हैं कि बहुत सारी भाषाएं लिखी जाती हैं, अंग्रेजी, जर्मन, सब बहुत सारी भाषाएं लिखी जाती है, ठीक है भाई, लिपि के रूप में। तो पंजाबी भाषा की लिपि क्या है? गुरमुखी लिपि है। यस, देखिए निम्नलिखित में कौन सी पश्चिमी हिंदी की बोली नहीं है? पश्चिमी हिंदी से कौन संबंधित नहीं है? ब्रज, बांगरू, कन्नौजी या डोंगरी बोली नहीं है। ब्रज, बांगरू, कन्नौजी और डोंगरी। तो देखो भाई, डोंगरी भाषा पश्चिमी हिंदी से कौन संबंधित नहीं है भाई, है ना? डोंगरी है जो है वो संबंधित नहीं है। यस, चलिए मालवी किस उपभाषा की बोली है? चलो बता दो फटाफट, मालवी किस उपभाषा से संबंधित है? यस, देखिए मालवी किससे संबंधित है भाई? राजस्थानी से, है ना, मेवाती मालवी है ना। <clears throat> तो मालवी भाषा से कौन संबंधित है भाई? मालवी भाषा किस उपभाषा से? राजस्थानी उपभाषा से संबंधित है। और राजस्थानी के चार मुख्य रूप से भाग हमें दिखाई देते हैं, ठीक है। पूर्वी हिंदी की बोलियों का विकास, बोलियों का विकास हुआ है। तो पूर्वी हिंदी का किस उपभाषा से विकास हुआ? सौरसैनी, अर्धमागधी या मागधी या पैचासी से हुआ? तो पूर्वी हिंदी अर्धमागधी अपभ्रंश से विकसित है। पूर्वी हिंदी का संबंध किससे है मेरे बच्चों? अर्धमागधी अपभ्रंश से पूर्वी हिंदी का विकास हुआ है। तो बताओ पूर्वी हिंदी का विकास किससे संबंधित है? अर्धमागधी हिंदी से संबंधित है। अर्धमागधी अपभ्रंश, मागधी नहीं, देखो अर्धमागधी अपभ्रंश से संबंधित है कौन? पूर्वी हिंदी। याद कर लो इसको।
रामपुर, मुरादाबाद, बिजनौर, मेरठ, देहरादून के मैदानी भाग और सहारनपुर की बोली कौन सी है? चलो चुटकियों में इसका देना है प्रश्न का उत्तर। क्या गढ़वाली, छत्तीसगढ़ी, खड़ी बोली या बांगरू? तो जानते हैं आप लोग कि जो मुरा रामपुर, मुरादाबाद, बिजनौर, मेरठ, देहरादून और सहारनपुर जो बोली जाती है वो क्या बोली जाती है भाई? खड़ी बोली के रूप में आजकल जो प्रसिद्ध है वो रामपुर, मुरादाबाद, बिजनौर, मेरठ, देहरादून के मैदानी भाग और सहारनपुर में कौन सी बोली बोली जाती है भाई? खड़ी बोली बोली जाती है। याद कर लो इसको। बिहारी हिंदी का विकास किस प्राकृत या अपभ्रंश से माना जाता है? तो बिहारी हिंदी का संबंध किससे है भैया? कौन बताएगा? मागधी हिंदी से। बिहारी हिंदी का संबंध किससे है भाई? मागधी से। बिहारी का संबंध किससे है? मागधी है। मगध, मगध है, मगध जो जगह थी वहां से मागधी, और मागधी हिंदी को बिहारी हिंदी के रूप में मान्यता देते हैं। ठीक है भाई। निम्नलिखित में से किस बोली में ने का प्रयोग नहीं होता है? चलो, ने मतलब क्या होता है? कारक चिन्ह, या इसे विभक्ति कह सकते हैं। तो कौन से में विभक्तियों का प्रयोग नहीं होता है? खड़ी बोली, दक्षिणी हिंदी, हरियाणवी या अवधी? तो आप लोग जानते हैं कि अवधी भाषा में विभक्तियों का प्रयोग हम नहीं करते, ने चिन्ह का प्रयोग नहीं होता है, नहीं होता है। किसमें नहीं होता है भाई? अवधी भाषा में ने चिन्ह का प्रयोग नहीं होता है। इसमें से कौन सी पश्चिमी हिंदी की बोली नहीं है? पश्चिमी हिंदी बघेली, ब्रजबोली है, ब्रजबोली, बुंदेली या कन्नौजी। जरा कंफ्यूजन है, एक ही सवाल विकल्प अलग-अलग हैं, सोचना पड़ेगा। सोचो सोचो सोचो, क्योंकि इस पे सोचना पड़ेगा। बघेली, ब्रजबोली, बुंदेली या कन्नौजी। तो देखिए जो पश्चिमी हिंदी बोली से संबंधित नहीं है उसे क्या कहते हैं भाई? बघेली बोलते हैं, है ना? पक्की बात है। चलो भाई आगे, हिंदी की कितनी उपभाषाएं हैं? ये तो याद हो गया, मैंने दो तीन बार बता दिया। तो हिंदी की पांच उपभाषाएं हैं। हिंदी की कितनी उपभाषाएं हैं भाई? पांच उपभाषाएं हैं और कुल मिलाकर के अट्ठारह बोलियों के रूप में विकसित है। सत्रह से अट्ठारह बोलियों जो मानक बोलियां विकसित हैं। भाषा विज्ञान की दृष्टि में प्रत्यय लाघव का अर्थ है शीघ्र बोलना, कम समय में अधिक बोलना, बोलने में मितव्ययिता या उच्चारण की सुविधा। तो बताओ भाषा विज्ञान की दृष्टि में प्रत्यय यन लाघव का जो काम है वो क्या है? उच्चारण की सुविधा, है ना। बार बार उस चीज को दोहराना नहीं पड़ता है, इसको लगाने से उच्चारण में सुविधा आती है। नेक्स्ट प्रश्न है, आधुनिक भारतीय भाषाओं के उदय के पूर्व आर्य भाषा का कौन सा रूप विद्यमान था? देखो आधुनिक भारतीय भाषाओं के उदय से पूर्व आर्य भाषा का कौन सा रूप विद्यमान था? संस्कृत, पाली, प्राकृत या अपभ्रंश? तो अगर आपको याद होगा ये प्रश्न का उत्तर मैंने पहले आपको समझा दिया है। अपभ्रंश जो है आधुनिक भारतीय भाषाओं की पूर्व आर्य भाषा का कौन सा रूप? अपभ्रंश। संस्कृत, वैदिक संस्कृत, लौकिक संस्कृत, पाली, प्राकृत और अंतिम अवस्था अपभ्रंश दिखाई देती है। इसी अपभ्रंश को देखो, अपभ्रंश को पुरानी हिंदी, अवहट्ट हिंदी, अपभ्रंश मतलब बिगड़ा हुआ स्वरूप, भाषाओं का जो स्वरूप था सोलह महाजन पदों में अलग-अलग भाषा के रूप में विकसित हो गई, ऐसा माना जाता है। ठीक है, अगला है मुस्लिम शासकों समय भारत में न्यायालयों की भाषा कौन सी है? बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो मध्यकाल कह लीजिए या मुस्लिम शासकों में के समय भारत के न्यायालयों की भाषा क्या थी? भाई अरबी फारसी भाषा थी। याद रखना, ये बहुत पूछता है कि मुस्लिम शासकों के समय भारत में न्यायालयों की भाषा क्या थी? सी भाई अरबी फारसी भाषा का प्रचलन था। पढ़े लिखे को फारसी क्या है ना, ये मुहावरा भी बहुत फेमस था उसी समय। तो चलो भाई, भारत की संपर्क भाषा कौन सी है? चलो बता दो फटाफट, भारत की संपर्क भाषा कौन सी है? संस्कृत, अंग्रेजी, हिंदी या उर्दू? आप किसे भारत की संपर्क भाषा मानते हैं? यस, भारत की संपर्क भाषा हिंदी के रूप में इसकी मान्यता, हिंदी भाषा ही भारत की संपर्क भाषा है, राजभाषा के रूप में संविधान में इसका दर्जा है। वैसे हिंदी भाषी ज्यादातर लोग हिंदी विश्व में ये मानते हैं कि जो भारत की राष्ट्रभाषा है वो भी हिंदी, क्योंकि संप्रेषण, व्यापार, सूचना, मनोरंजन है, प्रशासन, सभी में हिंदी का प्रयोग किया जाता है। तो इस तरह से हिंदी को हम क्या मानते हैं? भारत की राजभाषा मानते हैं और संपर्क भाषा। निम्नलिखित में कौन सा भाषा वैज्ञानिक नहीं है? सुनीति कुमार चटर्जी, धीरेन्द्र वर्मा, भोलानाथ तिवारी या जयशंकर प्रसाद? तो देखो भाषा वैज्ञानिक तो सुनीति कुमार चटर्जी भी हैं, धीरेन्द्र वर्मा भी हैं, भोलानाथ तिवारी हैं, लेकिन जयशंकर प्रसाद आप लोग जानते हैं यह छायावाद के स्तंभों में से हैं, है ना। और छायावाद के जो स्तंभ हैं ये कवि हैं, उपन्यासकार, नाटककार के रूप में प्रसिद्ध हैं। तो जयशंकर प्रसाद इसमें से भाषा वैज्ञानिक नहीं है। ठीक बात है। चलो भाई अगला, भाषा की लघुतम स्वतंत्र एवं सार्थक इकाई को क्या कहते हैं? भाषा की लघुतम सार्थक स्वतंत्र है ना एवं सार्थक इकाई को क्या कहते हैं? मेरे बच्चे देखो शब्द के रूप में आता है कि भाषा की लघुतम सार्थक स्वतंत्र सार्थक इकाई क्या होती है। शब्द होता है वर्ण भाषा की सबसे छोटी इकाई है जो स्वतंत्र है, जिसका खंड नहीं किया जा सकता। दो या दो से अधिक शब्दों के साथ शब्दों के सार्थक समूह को वाक्य कहते हैं। और जो ध्वनि होता है वायु की उपस्थिति में जब भी कोई आवृत्ति होती है तो उसे ध्वनि कहते हैं। ध्वनियां तीन प्रकार की होती हैं, श्रव्य, पराश्रव्य, अपश्रव्य। वे ध्वनियां जो हमें सुनाई देती हैं वो 20 से लेकर 20,000 हर्ट्ज के बीच में होती हैं, उसे हम ध्वनि कहते हैं। तो ध्वनि, वर्ण, शब्द और वाक्य यदि इसको क्रम में लगाने के लिए पूछ दे तो आप सबसे पहले क्या लिखेंगे? ध्वनि लिखेंगे। ध्वनि के बाद क्या बना? वर्ण बना। और वर्ण के बाद क्या बना? शब्द बना। और शब्दों से क्या बन जाते हैं? वाक्य बन जाते हैं। तो यदि परीक्षा में क्रम लगाने के लिए पूछ दे तो भी आप इस प्रकार से इसको समझा सकते हैं। तो यहीं पर आज की कक्षा को मैं देता हूं विराम। अगली कक्षा में आपसे पुनः एक बार मिलेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।